अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको दोस्तों हमेशा फ्री में मिलती रहे। साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर आपको मैं सुनाने वाला हूँ कुवैत से, वो आ रही है कुवैत मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से। तो भाइयों, आप लोगों को सभी को पता होगा कि कुवैत कुवैत में बहुत सारे जगहों पे अभी काफ़ी तेज बारिश हो रही है। बारिश की वजह से ठंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। बहुत से रास्ते, बहुत सारे हाईवे वगैरह, बहुत सारे लोगों को इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो रहा है। तो मैं तो कुवैत के मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है साथियों, एयरपोर्ट को एयरपोर्ट पे एक मही एक कुवैती महिला को गिरफ्तार किया गया। दोस्तों, खबर इतनी अजीब है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। खबर यह है कि ब्लैक मैजिक टूल यानी काला जादू का कुछ सामान था उसके पास, कुवैती महिला के पास, जो कि इराक से आ रही थी। तो इराक से आने के दौरान अब्दल्ली कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से वो सभी चीज़ों को दोस्तों वहां पे जब्त कर लिया गया है और उस महिला को वहां पे रोका गया है। वैसे दोस्तों कोई केस तो इन पर नहीं बनता है क्योंकि ब्लैक मैजिक वगैरह जो है दोस्तों कुवैत जो वहाँ पे गवर्नमेंट जो ये सब चीज़ें को नहीं मानती है, कानून भी वहाँ पे नहीं मानता है, पर कस्टम इंस्पेक्टर की तरफ से उनका जो लगेज वगैरह चेकिंग किया गया तो चेकिंग के दौरान जो प्रोहिबिटेड मटेरियल जो होता है, जो कि काला जादू के दौरान इस्तेमाल किया जाता है, वो चीज़ों को वहां पे पाया गया उस उस कुवैती महिला के पास, जो कि इराक से लेकर वो सामान को लेकर आ रही थी। अब इसमें दोस्तों कितनी सच्चाई है, क्या है, नहीं है, इसके बारे में तो डिटेल नहीं बता सकता हूं, पर अब्दल्ली कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से महिला को रोका गया और सभी चीजों को जब्त भी कर लिया गया। अगली जो खबर दोस्तों आ रही साथियों, Egyptian Islamic teacher sentence to death for raping kids. दोस्तों एक मिस्र के इस्लामिक टीचर को गिरफ्तार किया गया है और उसको मौत की सजा सुनाई गई है, क्योंकि दोस्तों उस उस शख्स पे वहां पे रेप करने की सजा थी। यानी दोस्तों एक बच्ची के साथ वो रेप किया था, जिसके बाद उसको फांसी की सजा दोस्तों सुनाई गई है। तो साथियों कुवैत में बहुत ही सख्त कानून है, आपको बता दूं, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश ऐसे देशों में तो ये सब नहीं होता है, पर वहां पे ये सब करने से, गंदे काम करने से वहां आपको फांसी की सजा, मौत की सजा सुनाई जा सकती है। तो इजिप्शियन इस्लामी तो टीचर को वहां पे मौत की सजा सुनाई गई है, फांसी की सजा के दौरान उसको मौत दिया जाएगा। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों, आप लोगों सभी भाइयों को पता होगा कि कुवैत में बहुत ही तेज बारिश हो रही है, बहुत सारे जगहों पे बारिश हो रहा है। तो साथियों मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से कुछ रास्ते को बंद करने का अनाउंसमेंट किया गया है, यानी क्लोज है बारिश की वजह से। अब दोस्तों बंद तो नहीं किया गया, पर बारिश की वजह से बंद है। तो हाईवे में से कौन कौन बंद होगा? हाईवे में से बंद है सेवंथ रिंग रोड, जो कि लेफ्ट ऑफ अब्दुल्ला अल मुबारक को जाता है, गोइंग टू फिंटास जो जाता है वो। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों कुवैत में, कुवैत में साथियों लगभग वहां पे बताया गया है कि लगभग 1.27 मिलियन जो इशुएंस है वो ड्राइविंग लाइसेंस का दोस्तों वहां पे लिया गया है 2022 में, जो कि साथियों बहुत ही ज़्यादा हो जाता है, लगभग लगभग दोस्तों हो जाता है छप्पन के छप्पन लाख केडी दिनार दोस्तों ये हो जाता है, जो कि बहुत ही बड़ी होती है। साथियों बता दूं आपको कि कुवैत में मोहम्मद जो वहाँ के एमपी है उनके तरफ से ये बोला गया है कि बहुत सारे फैमिली वीज़ा को वहाँ पे एक्सपर्ट लोगों को वहाँ पे दिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी दिनों से फैमिली वीज़ा बंद था, पर अब फैमिली वीज़ा वहाँ पे बहुत ही जल्दी स्टार्ट की जाएगी। ये वहाँ के एमपीज़ की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।